हाय दोस्तों, T for channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप Amazon से मोबाइल को आप Emi पर कैसे ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, Emi पर मोबाइल को Amazon से आप ऑर्डर कैसे कर सकते हैं आज की वीडियो में सीखेंगे। तो चलिए हम Amazon एप्लीकेशन ओपन करते हैं। ये रहा मेरा Amazon एप्लीकेशन। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन जरूर दबाएगा। तो चलिए ये मेरा Amazon एप्लीकेशन रहा, इसको हम ओपन करेंगे। जैसे आप Amazon एप्लीकेशन ओपन करिएगा तो यहाँ पे आपको जो भी मोबाइल फ़ोन लेना होगा यहाँ पे ऊपर में सर्च कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता होगा आपको मोबाइल लिखा हुआ, ये जो मोबाइल है इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे मोबाइल के आइकन में आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से पेज खुलता है। अब आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद जो भी आपको मोबाइल यहाँ से लेना है आप ले सकते हैं, यानी कि आप या फिर आप सर्च करके भी ले सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे ये वाला लेता हूँ गैलेक्सी एम थर्टी वन, इसमें हम क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे ना तो अब आपके सामने जो पेज खुलेगा वो इस तरीके से खुलेगा। अब आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पे Emi ऑप्शन अवेलेबल है, तो यहाँ पे Emi ऑप्शन अवेलेबल में यहाँ पे Emi ऑप्शन हम चेक करते हैं एक बार और यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे जो क्रेडिट कार्ड और एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड है, bank of Baroda credit card, यानी कि सारे बैंक के क्रेडिट कार्ड यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो क्या करना है, आपको बैक आना है और फिर से चेक करना है कि Debit card के ऊपर अवेलेबल हैं कि नहीं इन सबका Emi फैसिलिटीज़। तो आपको क्या करना है, ऊपर में सर्च बार है, यहाँ पे आपको टाइप करना है mobile debit card Emi, लिख के आपको सर्च करना है। तो यहाँ पे सारे क्रेडिट कार्ड पे आपको मिल जाएंगे। कोई भी मोबाइल आप लेना चाहते हैं तो क्रेडिट कार्ड से ले सकते हैं, बट Debit card से लेने के लिए थोड़ा सा आपको परेशानी हो सकती है। यहाँ पे जैसे कि मैंने सर्च किया Debit card पे, तो इन ये मोबाइल जो है, ये सारा मोबाइल जो है ये Debit card पे हमें मिल जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे इसमें हम क्लिक कर लेते हैं और नीचे जा कर के देखते हैं Emi फैसिलिटीज़ में। तो अब यहाँ पे हम बाय now में क्लिक करेंगे और बाय now में क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोसेस थोड़ा सा आगे बढ़ेगा और फिर से हम तो यहाँ पे बाय now में क्लिक करेंगे तो इस तरीके से पेज खुलेगा। और यहाँ पे हमने पहले से यहाँ पे कार्ड ऐड करके रखा है। अगर आप चाहते हैं इस कार्ड से नहीं लेना तो आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको, अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको इस तरीके से पेज खुल करके आता होगा। इस तरीके से आपको पेज दिखाई देगा। यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा कि यूपीआई नेट बैंकिंग के साथ लेना चाहते हैं या फिर ऐड करना चाहते हैं Debit card, एटीएम कार्ड या क्रेडिट कार्ड से आप लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे Emi फैसिलिटीज़ नीचे आपको लिखा हुआ है, ये Emi, Emi जो यहाँ पे क्लिक है, ये देखिए यहाँ पे Emi, इसमें आपको टिक मार्क कर देना है।
जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप आपसे पूछेगा कि सिलेक्ट Emi ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऐड अ न्यू कार्ड जो लिखा हुआ है इसमें आपको क्लिक करना है। और अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि ऐड अ न्यू कार्ड ऊपर में लिखा हुआ है, यहाँ पे आपका नाम लिख करके अगर आपने पहले से क्रेडिट कार्ड या Debit card ऐड करके रखेंगे तो आपका नाम शो होगा, नहीं तो आपको यहाँ पे आप अपना नाम डाल दीजिए। ओके, अब यहाँ पे कार्ड नंबर डालिएगा, यहाँ पे नीचे में एक्सपायरी मंथ लिखना है और यहाँ पे एक्सपायरी ईयर लिखना है, यानी कि जिस साल में आपका कार्ड एक्सपायर होगा। तो कार्ड का एक्सपायरी मंथ और ईयर, तो यहाँ पे अपना एक्सपायरी मंथ आपके कार्ड के ऊपर आपको मिल जाएगा और यहाँ पे एक्सपायरी ईयर भी। उसके बाद आपको ऐड your card में क्लिक करना है और जैसे ही आप ऐड your card में क्लिक कर देंगे तो आपके सामने इस तरीके से पेज खुलता है। ये जो हमारा पेज है इसमें अब आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको पीछे जो तो जैसे ही आप अपना कार्ड ऐड कर दीजिएगा, जैसे कि मैंने ये अपना कार्ड ऐड करके रखा है और आप मेरा नाम आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे मैंने ये इसको ब्लर कर दिया है, छिपा दिया है और यहाँ पे एक्सपायरी डेट वगैरह आपको इस तरीके से दिखेगा अगर आपने ऐड कर दिया है तो। मैंने ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे क्या करना है, सिर्फ आपको सी we we number डालना है। आपके जो ए टी एम कार्ड रहेगा उसके पीछे तीन डिजिट का सी we number रहता है, उसको आपको यहाँ पे डालना है और फिर पेमेंट में क्लिक करना है। जैसे आप पेमेंट में क्लिक करेंगे तो आपके बैंक की तरफ से एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को डालते ही आपके अकाउंट से जितने भी का मोबाइल रहेगा उसके किस्त बन जाए, जैसे कि आपको सिलेक्ट हो जाएंगे कि मतलब आपको कितने पैसे आपको कटेंगे हर महीने, तो दो हज़ार कटेंगे या पंद्रह सौ कटेंगे और एक साल में आपको पेमेंट पूरा करना है या छः महीने में। इस तरीके से आप लेकर के इसको पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लाइक कर दें, शेयर करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन जरूर दबाइएगा। तो मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब।